हेलो दोस्तों, welcome back to my new recipe video. और आज हम बनाएंगे kache aam ki sabji, चटनी, आप जो भी बोलो तो बने रहिए our video continue और वीडियो को फुल वॉच करना दोस्तों। यहाँ पर देखिए तेल गरम हो रहा है, इसमें मैंने राई जीरे का तड़का छोंका है और यहाँ पर प्याज, मिर्ची और लहसुन की मैंने ग्रेवी ली है कूट के, मिक्सर के जार में नहीं पीसा है मैंने, ना काटा है इसको, बढ़िया कूटा है मैंने इसको और दरदरा कूटा है। इससे हमारी सब्जी में फ्लेवर बहुत अच्छे से आता है। कूटे हुए मसाले से फ्लेवर हमारा बहुत बढ़िया आता है। इस तरह आप मसाले अगर हो सके तो कूट पीस के हाथ से ही यूज़ करिए। और यहाँ पर कच्चे आम लिए हैं, इनका बारीक बारीक टुकड़े करके पीस करके हमने छिलका उतार के लिए हैं। अब इनको भी हमने इसमें छोंक दिया है और कंटिन्यू हम इनको चलाते रहेंगे। थोड़े फिफ्टी परसेंट तक हम इनको कुक कर लेंगे। इस तरह आप चलाते रहिए और मीडियम फ्लेम पे इसको छोड़ दीजिए। ये सब्ज़ी मीडियम फ्लेम पे जलेगी नहीं और आराम से स्लो कुक होती रहेगी और गजब का टेस्ट आएगा। इस तरह आप ज़रूर बना के देखिए। इस तरह हमने बनाया है, इसमें तड़का छोंका है और इसको हम आप स्वाद अनुसार इसमें नमक ऐड कर देंगे। नमक ऐड करने के बाद हम थोड़ा सा इसको चला देंगे ताकि नमक का जो फ्लेवर है अच्छे से ऐड हो जाए। अब हम कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि धनिया, हल्दी, मिर्ची के चिली फ्लेक्स हम एक साथ ही इसमें सब्जी के अंदर, हमारी चटनी के अंदर ऐड कर देंगे। हमने सूखे मसाले डाले हैं ताकि ये हमारी सब्ज़ी जो है इसमें मॉइस्चर अच्छा है, तो ये मसाले हमने सूखे ही ऐड किए हैं यहाँ पर। आपको अगर लगे तो आप इनको गीला करके भी ऐड कर सकते हो, पर गीला करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही ये अच्छे से पक जाएंगे और जलेंगे भी नहीं। और फिर हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। पानी ऐड करने से इसमें अच्छी सी ग्रेवी ऐड हो जाएगी। और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा गुड़ का एक छोटी सी ढिल्ली यूज़ की है। आप इसमें शक्कर भी ऐड कर सकते हैं, गुड़ भी, आपको दो में से एक कोई सी भी चीज़ यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास दोनों हो तो आप दोनों ही डाल सकते हैं, पर थोड़ा थोड़ा ऐड करना है हमको। खट्टी मीठी रखनी है चटनी को, ज़्यादा मीठा नहीं करना है। और अगर आपको मीठा ही पसंद है तो आप थोड़ा सा और ज़्यादा शक्कर ऐड कर लीजिए। और आप देख सकते हैं हमारी सब्ज़ी कितनी स्वादिष्ट और लुक उसका कितना बढ़िया दिख रहा है। और इसमें आप इस तरह आप बना सकते हैं। अगर आपके पास हरी धनिया हो तो हरी धनिया भी ऐड कर लीजिए।
और इसको मीडियम और टू स्लो कुक करना है, ज़्यादा कुक भी नहीं करना है, ये बहुत जल्दी पक जाती है। और आप देख सकते हैं हमारी सब्ज़ी बिल्कुल पक चुकी है और इस तरह आप हरे आम की सब्ज़ी बना के देखिए। Thank you for watching guys.